नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ नाया शर्मा शुर्वात करेंगे खबरों के विस्तार में फग्वारा के गाउं खर्जुरुला मैं उस समय संसनी फैल गई जब गाउं के बाहर गाउं के लोगों ने एक व्रती की लाश को पेर से लटकते हुए देखा पुत्र लालचन निवासी खर्जुला के रूप में हुई है सदर पुलिस ने मौके पर पहुँचकर शब को अपने कबजे में लेकर पोस्माचम के लिए फग्वारा के सिविल अस्पिताल के शब ग्रह में रखवा दिया है वहीं SSI गुर्वंदर पाल सिंग ने बताया कि घरवालों के बयानों के अधार पर अगली कारवाई की जाएगी प्रवंदर पाल सिंग में अधार रखवाड़ा जूड़ी आफसर सीपे इतलाह मेडी पेंड़ कुझ उले तरदी एक पेंड़ देंदे मन्देने उंटार ना सानवलेट लेक लाल चदर पेंड़ कुझ उला उन्हें फाहा लेल्या द्रख कर दादो मैं दा कंते किया थे करो रूटी रूटी खागा आज िदर फिछे रूजां तो काम कॉपड़ा भीज्स पर निज्च रूजान कपुर्टला के डिलवा में गंदे पानी की रिकासी ना होने के चलते गंदा पानी अब लोगों के इलाकों में और किसानों के खेतों में जा रहा है जिससे उनकी फसले खराब हो रही है परिशान के खानों ने इस पर रोज जताया है और प्रशासन ने इसे ठीक करने की मांगी है उनके नुसार उन्होंने कई बार सम्बन में नगर काउंसलर को इससे ठीक करवाने की मांगी है पर वह उस तरफ ज्यान नहीं देते जबकि इस समस्या से जूचते हुए उन्हें इसके लावा जब भी इस सदक पर गंदा पानी खड़ा होता है तो इससे निकलने वाले रागिरों को भी मुश्कीलों का सामना करना पड़ता है पाने निकासी की वज़र ना होने की वज़र से इलाकियों में लगातार पानी जमा होते जा रहा है और इस गंदे पानी की जमा होने की वज़र से वहां के रागिरों को खासा परशानियों का सामना करना पड़ रहा है वही मां के रागिरों का खेना है कि प्रशासन से कई बार इसके बारे में शिकायत कर चुके हैं लेकिन इस पर अभी तक कोई भी आक्षिन जो है नहीं लिया गया है कपुरसला के जिल्वा में गंदपाने के निकासी ना होने के चलते ये खबर जो है सामने आये जहां पर गंदपाने किसानों के खेतों में भी जा रहा है और उनकी फसले खराब हो रही है परिशान किसानों ने इस पर रोज जताया है और प्रशासन ने इसे ठीक करने की मांग की है उनके अनुसार उन्होंने कई बार संबंद में नगर कांसलर को इसे ठीक करवाने की मांग की है और इस तरफ ध्यान लेकिन प्रशाशन जो है नहीं दे रहे हैं जबकि समस्या से जूचते हुए उन्हें काफी लंबा समय हो गया है कि दिक्को जी कोष्चित तेकिया नगरपंजाइसी कोज़ा फोलो जड़ें अजमीन ले यह मनलोगी कि इनरा करके मनलोग इसे उनकम लेड़ायर रहे हैं कि अगैसर नगरपंजा गए आग्वाने कि अश्यां निकास नीए कुछ इसका अपनी तरह रहा है कि अमें अगया कि अटिए ज्ट करेंगा ज्राइट आघर जान हो ज्याए कि अगया उस्टेश पाज बंदे कुछ नमाई गया है यह अगया इसे करी वेचीज अगल तपा जिनी दिए आहां रागा जानता हुए यह वाड़े बेखाट गुए जो आफ पॉच्छे बहुत जानीज़ लग दिर्ट जो इसे को बशात हो दिया जागागा इनकार हो दिया पारी गंदा पारी जिए प्टिंदा भी फसल घराव हो जाएंधीए जातकर दिया जी सानू मीना दो दो मीनेदो अशोंजी प्लानेता अतलाप लो लग धियां जी अ कि अधे पैड़ी दोते आट वाकड आगे गया जी एक तरफ कि एदे उन्हें शोगीता जी भी ग्यारा लाखर पिजाए शपर दिला आता आवा कोई लगार नी रहता हैं आप मिटी भूले आजी आप बांद बांदे आजी और पाणी जित्तर दी फ्रे पैंदास में ही उत्कोई बांद कीता हुए आवाजी एज एदी जिदी एना थाई मेना जी पुक्षे साथ की फ्रेंड मागा इलमा है नी गर्ट किया इते के बंदी म करोना का नया वेरियंट एक बार फिर से देश में दस्तक दे चुका है जिसको लेकर जहां देश में करोना के मामले आने शुरू हो गए हैं वही पंजाब सरकार की और से इस करोना के नई वेरियंट को देखते हुए हिदायते जारी कर दी गई है जिसके चलते पठान को सरक स्टाफ और जॉक्टर की और से जो मास्क पहले उतार दिये गए थे अब दोबारा से पहल लिए गए हैं साथ ही लोगों से ये भी अपिल की जा रही है कि वह भीरबार वाले इलाकों में जाने से बचे जरूरी काम वो तो ही खर से निकले और मास्क पहन कर निकले करोना का नए वेरियंट आने के बाद सब जगा पर निदेश जारी कर दिये गए हैं आपको बता दें कि खास कर पठान कोट में जहां पर पंजाब सरकार की और से इस करोना के नए वेरियंट को देखते हुए हिदायते जारी की गई है जोसके चलते पठान कोट सरकारी अस्पताल में सरकार द्वारा इदायतों की पालना दी जा रही है और स्टाफ और डॉक्टर की और से जो मास्क पहले उतार दिये गए थे अब वो दुबारा पहन लिए गए हैं अपनी स्क्रीन पर तस्वीरे देख रहे हैं किस तरह से डॉक्टर और सभी जो है मास्क पहने दिखाई दे रहे हैं क्योंकि सभी को अब मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है लोगों से ये अपील की जा रही है कि भीड़बार वाले इलाकों से दूर रहे जरूरी काम को तो भी घर से बाहर निकले और मास्क पहन कर भार निकले पहली गलत एक अधिक जंदा है मैं सारी जंदा रहूं प्रणकोड़ दे रूप की कब्रानवारी तो यह अपना परकॉशन जेड़े प्लल ला रहे रहे हैं मास्क माना दूरी बनाना एंदूरी बनाने थे बाकी हास्फिल दी आला है हास्फिल जेड़े अक्सिजन प्लांटर बिल्कुर फंक्शनिंग यह उनने पुरी रिपेर अपकाती है प्राइवेट जेड़े बॉर्ड यह तियार करते देंगे अपर जिन्ने भी एर रिपोर् किया है जिसके कबजे से पिस्तौल सहीत दस राउंड बरामत किये हैं वरश पुरस कप्तान वरुन शर्मा ने एक प्रेस नोट जारी करते हुए कहा कि पिछले दिनों पट्याला पुलिस ने गैंक्स्टरों अपराधी व्यक्तियों के खिलाफ कारवाई करने के लिए एक व किया है जिसके कबजे से पिस्तौल सहीत दस राउंड बरामत किये हैं वरश पुलिस कप्तान वरुन शर्मा ने एक प्रेस नोट जारी करते हुए कहा है कि पिछले दिन पट्याला पुलिस ने गैंक्स्टर अपराधी व्यक्तियों के खिलाफ कारवाई करने के लिए एक वि गैंक्स्टरांद एखलाफ एक बड़ी सरगर्मी ना लसी महां चलाई है उससे लडीचे अने बहुत बड़ी काम्याभी वदों मिली जेदों एस्पी इंवेस्टिकेशन हर्दीर से निट्वाल बीएस्पी इंवेस्टिकेशन सुसमरत रंदावा इंचार CIO पट्याडा इ टीम में बीपक बनूर गैंग दा लॉरेंस विष्णुई गैंग नाल समंदिक एक गैंस्टर जेडा नरिंदर शर्मा राजपुरे दा रहनवाडा नरिंदर शर्मा और शंकर यंवरेस्ट कीता ते दो वदिया क्वालिटी दे पिस्टल्स वी देतनों ब्रामत हो तो गुर पगड़ी पहना मोटर साइकल सवारी वक पी सी आर मुलाजबों के सामने ही जूतों से बरा एक बोरा उठा कर फड़ार हो गया चोरी किये सारे खच्रा सिसी टीवी कैमरे में बेकैद हुई है फिलहाल शोरूम के मालिक ने पुलिस को सूचना दी है और पुलिस ने मामले की जाज परताल शुरू कर दी है जानकारी देते हुए पंक शोरूम के माले करन ने बताया कि कल उन्होंने अपने शोरूम के लिए कपड़े और जूते मंगवाए थे और सामान आने के बाद उन्होंने दुकान के बाहर ही सारा सामान उतार लिया और ग्रावों को सामान देने में व्यस्थ हो गए तभी एक मोटरसाइकल और आए पगड़ी बहने यूवक ने वहां से जूतों से भरा बुरा उच्छाया और अपने मोटरसाइकल पर रखकर वहां से फ्रार हो गया गुर्दासपूर जले में चोरी की वारदाते रगातार बढ़ती जा रही है तादा मामला गुर्दासपूर के कानुवान चौक से आया है जहां पर कपड़े के शोरूं के बाहर से एक पगड़ी पहना मोटरसाइकल सुवार यूवक पीसी आयर मुलाजमों के सामने ही जूतों से बरा एक बुरा उठा कर फडार हो गया चौक ये सारी कच्टना से सीटीवी कैमरे पर कैद हुई है फिलाल शोरूं के मालिक ने पुलिस को सूचना दी है और पुलिस ने मामले की जान परतार शुरू कर दी है जानकरे देते हुए पंक शोरूम के माले करन ने बताया है कि कल उन्होंने शोरूम के लिए कपड़े और जूते मंगवाई थे और सामान आने के बाद उन्होंने दुकान के बाहर ही सामान उतार लिया और ग्राकों को सामान देने में व्यस्त हो गए तभी एक मोटरसाइकल प कानवान चौंग दे पाई शौप आवली ते परी कालना एक लड़का आया सरदार मुंडा सी गा ते कोई शाम में साधे साथ वाठा टाइम सी गा ते पाई तानु पदा शौप देख लो हुनवी राश्या कस्मर सी गे ते बरदर उस ते बरदर कला सी गे शौप दे मैं भी न लड़का आया सरदार मुंडा सी का ते कई शाम में साथे साथ वाठा टाइम सी गा ते पाई तानु पदे देख लो हुनवी राश्या कस्मर सी गे ते बरदर उस ते बरदर कला सी के शौप दे मैं भी ने इस घड़का बनेगा खाए से ते मुंडे निनना बजी उस चीदा फैदा लिया जो देखे हैं कि अंदर कश्मा दा राज़्चा बंदा बिजी है बारों बजी उन्हें शुज़ा नागा आए है परसों बजी बिल्टी ऐसी काल शाम नो ते उन्हें उही चीदा फैदा लिया पर पूरा पूरा नागी चु में यहां पर लाया गया था रोज मारपीट भी की जाती है और रोज जली किया जाता है इतना ही नहीं जेल सुप्रेटेंजन पर आरुप लगाया है कि वो जमानत ना होने देने की बात भी कहती है खबर रुध्याना से है जब दो ओरतों को मेजिकल के लिए अस्पिताल लाए गया था तो उन्होंने जेल सुप्रेटेंजन शेजर्डर कुमारी पर दोश लगाया कि वहाँ पर उन्हें मारा पीटा जाता है और जेल के सुप्रेटेंजन बत्तमीजी से उनके साथ पेश आती है और उन्होंने ये बताया कि उनके साथ रोज पिटाई की जाती है और उन्होंने जानकाई देते वे आगे बताया कि एंड़ीपी एक्ट में यहां उन्हें लाया जाता है और रोज उनके साथ मारपीर की जाती है रोज जलील किया जाता है और उन्होंने यह भी बताया कि तक एकारण कारन आगा जो कि राशन करें लेके जान रिया है जो कि सब्सक्राइब तरह बहुत गंदिया तो गंदिया तक दिए फैमिली नो रेस्ट करंदिया तक किया देरिया जोड़ जा रहा है तो फटके खट यहां ने तो ठांदिया ने मेरी गार्द कटी यहां तो अप्लिकेशन लिगी सी शुप्रेट चंचल कुमारी ने साधियो अप्लिकेशन पाडली उस्तों बाद मेरी काने गार्द काट ती जा रहे हैं सामनों गंदिया तो गंदिया साधी फैमली नो रेस्ट करन दीया ताम किया दे रही है जिसे शार्दे लिए बोल दे ना प्रसादे ना गलत जोड़े जा रहे है तानों कलुछिर एक्टिविटीजर भी ज़्ट एगिने तीजटेश दीज़े बच्चे आंदे ग सब्सक्राइब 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 अकवतादे की कारेकरम की शिरुवात प्राथना से की गई और पहले दिन आयोजित खेल प्रतियोगिताओं में विबिन स्कूलों के सेक्रोच हात्रों ने भाग लिया इस मौके पर 100 मिचर, 200 मिचर और 400 मिचर दोड के अलावा गोला फेक, लंबी कूद, कुष्टी और कबड़ी जैसी प्रतियोगिताओं आयोजित की गई पहले दिन ये मौके पर कपूर साला के जिफ्रिक वर्शनर कैप्चन करनेल सिंग विशेशतोर परशामिल हुए उन्होंने प्रबंदकों की इस पहल की सराहना की और कहा कि युवाओं को नशे से दूर रखते हुए खेलो और गुर्बानी से जोड़ना बहुत अच्छी बात है सरब सदाने श्री गुरू गोबिंद सिंग जी के चार साहिब जादो माता गुजर कौर और बेंत शहित के याद को समर्पिस भाई गुर्दाज शी गुर्मती वद्याले में संगत के सहयोग से दो दफसियर धार्मिक समारो और खालसाही खेल खेल किये गए आपको बता दें कि कारिकरेम के शिर्वात अफरातना से की गई और पहले दिन आयोजित खेल प्रतियोगिताओं में विभिन स्कूलों की सेक्रोच हातरों ने भाग लिया है इस मौके पर 100 मिटर, 200 मिटर और 400 मिटर दौर के अलावा गोला फेक, लंबी कूद, खुष्टी और कबड़ी जैसी प्रतियोगिताओं आयोजित की गई है पहले दिन के मौके पर कपूर सला के अडिप्टरिक कविशनर कैप्टन करनेल सिंग विशेश तोर पर चामिल हुए उन्होंने प्रभंदकों के इस पहल की सथाना की और कहा है कि युवाओं को नशे से दूर रखते हुए खेलो और गुर्बाने से जोना बहुत अच्छी बात है मैंनों बहुत खुशी हो रही है और मेरा सिर जड़ाया ओशर्दा दे वेच उन्हाँ साथ जाते हैं लें चुपरे आया और जो पाई गुर्दास दूर्मत बद्याले वलो सिख फिर्जी नों खास ता और और पंजाबियानों खास ता और दे इस जीवन जाच देना जोड करवानी को सेद लेके अपनी जीवन जाच अपनों दा उपराला कीता जा रहा है जड़ा गुर्मत बद्याले चल रहा है यह सारियां ही गतीवीदियां बहुत बद्याने समाजनु से देन्वालियां ने और जिला प्रशाशन हमेशा ही एह हो जिए गतीवीदियां दा साथ आगे खिए भुदा में फमाज पेज्ड़ा में समाज बेवे तिजड़ा में अ करोपा चुका इन बद्युक्त मजरे रहा हुए फारे जिन्हेरे ने जिदेरे मज़त आप बयाने ने जिए फंदे मत्यान ने ने शा बोकत कर ले शुड़ाद तो एम जागरोओ कर लेशन हमर सर के हाईवे रोड पर खंण दियां परमीर के पास समय संसनिक फैल गई जब लोगों ने गंदे नाले में एटियम मशीन जैसे एक लोहे की चीज देखी तो तुरंत पुलिस वशासन को सुचित किया जिसके बाद जैसे भी मशीन मंगल वाकर एटियम मशीन को बहार निकाला गया हाला कि पास्तव में ये एटियम मशीन ही है या जब लोगों ने गंदे नाले में एटियम मशीन जैसी एक लोहे की चीज देखी है और तुरंत पुलिस वशासन को सुचित किया है जिसके बाद जैसे भी मशीन मंगवाकर एटियम मशीन को बहार निकाला गया है हाला कि वास्तव में ये एटियम मशीन है या कुछ और है इ खबर है ये जहां पर खना पेपर मील के पास का ये पूरा नजारा है जहां एटियम मशीन होने की जानकारी मिली गई थी कुड़े में हाला कि ये एटियम मशीन है या कुछ और इसकी जानकारी इसकी चानवीर में पुलिस जुर गई है इसना मिली है कि कोई ना लोई दी को चीजिया एटियम मशीन टाइप मश्राइब है ये जड़ा वेक्षन तो लगदा भी एटियम मशीन लगदी है बाकी पुल्साइब जानकारेगी है इन तो वेक्षन के पर कीये ये तो बात पता लगे जोगई है जोड़ा निकली है लगदी है एटियम मशीन लगदी वेक्षन तरंदारन जुले के अंतरगत आने वाले गाउं वो खवासपूर में गोली लगने से क्यस्ति की मौत हो गई है और करीब तीन लोग घाल बताये जा रहे हैं पुरेट परिवार के सब्दस्यों ने जांकरे देते हुए बताया कि गाउं के ही कुछ लोगों ने उन पर गोली चलाई है इनोंने बताया कि एक दिन पहले हमलावरों ने उन्हें धमकी दी थी और हमलावरों ने उन पर सीधी फाइरिंग कर दी थी इस फाइरिंग के दुरान बलवंदर सिंग की मौत हो गई है और करीब तीन लोग भाइल हो रहे हैं जिने इलाज के लिए स्विश्पताल भर्ति कराया गया है लोध्याना में करंतारन से ये खबर है जहां पर गोली चलने की खबर सामने आ रही है इस हादसे में एक रख्ति की मौत हो गई है तीन लोग घायल हो गई है जिने इस्पताल में भर्ति कराया गया है इलाज के लिए और हाला क्या पूदादे की पूलिस जो है पूरे मामले की चांबिर में जुद गई है तरंतारन से खबर बताए जा रही है जहां पर गोली बारी में एक व्यक्ति की मौत हो गई है है और तीन व्यक्ति खायल हो गई है सब्सक्राइब करना कोई पूर्षदी का रवाई शरे आमो दोची फिरिंडेया मौचर प्रदेश से अवैद रूफ से पंजाब में दाखिल होने वाली रेत बजरी की गाडियों को माइनिंग विभाग और पुलिस वारा जब्त किया गया है रेत बजरी से भरी 14 गाडिया जब्त की गई है जिनके पास रेत बजरी से सब्मन्द पूरे काघजात नहीं थे माइनिंग विभाग अब उन गाडियों पर कारवाई कर रहा है रेद बजरे से सब्मंद काग जातना होने पर सभी गाडियों पर 2,00,00 रुपए जुर्माना किये जाएगा कुल 14 गाडियों से 28,00,00 रुपए राजस्व वसुला जाएगा जी ओपरेशन जॉइंटली किता गया माइनिंग डिपार्टमेंट ते अपने पुलीस विपाग वलों जिदे चे पुलीस स्टेशन नंगलपूर्दी टीम इचे शामल सी इस तरह एक साधे कुल आज स्वीरे अर्ली मॉर्निंग तरकीबन साधे बारा एकवर्ज इंफर्मेशन आई सी कि कोच से ट्राक कही माचन को विदाउट बिल्स या अंडर बिलिंग ते जड़े पजाब दी हाथ तो निकल के अगे जा रहे तो मौके ते एक्ट कर दे होए अपा माइनिंग टीम जे नाल साधे अगे मलाजम सी प्लारस बुलचन को यहीं करेंगे समाथ मनाश मावाब से लूंगे विदा नमस्कार